नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं हमारे पड़ोसी देश pakistan के बारे में। 1947 में भारत और pakistan अलग अलग हुए थे और जिसके बाद से ही pakistan ने हमेशा से ही चुनौतियों और संघर्षों का सामना किया है। pakistan की स्थिति हमेशा से ही गिरती आई है और pakistan के moujuda हालात तो अभी सबसे बदतर हैं। घरेलू आतंकवाद, आर्थिक परेशानियां, rajniti में ulatfer जैसे कारणों से pakistan के लोगों की स्थिति और pakistan की दुनिया के और देशों के बीच में reputation पर काफी बुरा प्रभाव पड़ा है और ये स्थिति और भी बिगड़ती ही जा रही है। आज के इस वीडियो में हम ऐसे कुछ पॉइंट्स के थ्रू जानने का प्रयास करेंगे कि pakistan की इस स्थिति के पीछे क्या कारण है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, और अगर आप हमारे इस चैनल के वीडियोस को पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नंबर 1, राजनीतिक अस्थिरता। किसी भी देश की खुशहाली और उन्नति में वहां की सरकार की एक बड़ी भूमिका होती है। pakistan अपने पूरे इतिहास में राजनीतिक अस्थिरता और सैन्य तख्त पलट से त्रस्त रहा है। वहां पर कोई सरकार कभी ठीक से काम नहीं कर पाई, जिसका एक बड़ा कारण है कि pakistan पर बाहरी देश जैसे China और USA का काफी हस्तक्षेप रहा है। pakistan इन देशों से मदद लेता रहा है, जिसके कारण से ये देश वहां की Politics में हमेशा से ही हस्तक्षेप करते आए हैं। इन सरकारों का बार बार बदलना और political organisations में बार बार बदलाव pakistan के विकास में बाधा बनते आए हैं। नंबर 2, आर्थिक चुनौतियां। pakistan की अर्थव्यवस्था कभी stable नहीं रही है। वहां की economy ने एक stable growth के लिए हमेशा से ही संघर्ष किया है और pakistan ने पिछले सालों में कई आर्थिक संकटों का सामना किया है। curruption, बैड governance, investment की कमी जैसे कारणों ने इसकी अर्थव्यवस्था को और नीचे गिरा दिया है। एक और इंपॉर्टेंट रीजन है कि pakistan हमेशा से ही बाहरी देशों से आर्थिक मदद लेता आया है। Pakistan World Bank, USA और China से पैसे तो लेता है, लेकिन उसे चुकाने में असमर्थ रहा है और इसी कारण से pakistan काफी कर्जे में रहा है और अब इस कर्जे से निकलना उसके लिए और भी मुश्किल होता जा रहा है। नंबर 3, आतंकवाद। सारी समस्याओं से परे pakistan की एक बड़ी और गंभीर समस्या है कि वो terrorism को कभी control नहीं कर पाया। आजादी के बाद से ही वहां आतंकवादी समूहों का जन्म होना शुरू हो गया था और समय के साथ साथ बढ़ता ही गया। इसको रोकने के बजाय pakistan ने उसे और बढ़ावा दिया और अब pakistan खुद ही इस संकट से निकल नहीं पा रहा है। दुनिया भर में pakistan को एक आतंकवादी देश के रूप में देखा जाने लगा और इस कारण से कोई और देश इसकी मदद के लिए भी सामने आने से इनकार कर रहा है। Taalibaan और al-Qaida जैसे उग्रवादी समूहों ने देश और दुनिया में कई हमले किए, जिससे दुनिया में pakistan की reputation और खराब की है। नंबर 4, Kshetriy Tanaav. pakistan की इस स्थिति के पीछे का एक और बड़ा कारण है कि pakistan हमेशा से ही अपने आसपास के देशों से लड़ता आया हुआ है। pakistan के स्वतंत्रता के बाद से ही भारत के साथ तनावपूर्ण संबंध रहे हैं और दोनों देशों ने वर्षों में कई युद्ध लड़े हैं। सिर्फ भारत ही नहीं, pakistan ने अफगानिस्तान और ईरान सहित अपने बाकी पड़ोसी देशों के साथ भी रिलेशंस को खराब करके रखे हैं और constantly इन देशों के साथ तनाव का सामना करता है। नंबर 5, सामाजिक मुद्दे। pakistan गरीबी, अशिक्षा और स्वास्थ्य संबंधी चुनौतियों सहित कई सामाजिक मुद्दों का भी सामना करता है। इन कारणों से वहां के समाज में कभी गतिशीलता नहीं आई। देश के लोग ही अगर शिक्षित और समृद्ध नहीं होंगे तो देश का आगे बढ़ना काफी मुश्किल हो जाता है और इन कारणों के चलते देश का कभी विकास नहीं हो पाया है। करंट कंडीशन। कुल मिलाकर अभी pakistan की मौजूदा स्थिति काफी संकट में है। pakistan पर अभी गहरा आर्थिक संकट छाया हुआ है और आतंकवाद के चलते दुनिया के बाकी देशों के बीच में भी उसकी reputation को काफी नुकसान हुआ है। आम जनता का जीवन भी काफी कठिन हो गया है। घरेलू गैस, अनाज और सब्जियों जैसी बेसिक चीजों के दाम इतने बढ़ चुके हैं कि गरीब लोगों के लिए इनकी आपूर्ति करना काफी मुश्किल होता जा रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।